सिक्स में हमने बताया है ओम के नियम पर आधारित प्रश्न है। किसके नियम पर? ओम के नियम पर आधारित प्रश्न है। तो चलिए ओम का हम जाप करते हैं, है ना। चलिए ओम। ओम के जाप में तीन भगवान यानी कि ब्रह्मा जी, विष्णु जी, महेश जी, तीनों का वास होता है। क्लियर है? ब्रह्मा जी सृजन करता है, वहीं विष्णु जी पालन करता है और महेश यानी कि शंकर जी संहार करता है। तो यानी कि जो बुरे लोग होते हैं उनका वो संहार करते हैं। क्लियर है? तो उसी प्रकार रवि सर जो है ना, रवि सर स्टूडेंट का कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। यही है कहने का मतलब यही ना। तो यहाँ पर हम ऐसे जैसे कि ओम के उच्चारण से बहुत सारी बीमारियाँ दूर हो जाती है, रोग रोगी व्यक्ति निरोगी बन जाता है। उसी प्रकार यहाँ से जिस जिस स्टूडेंट्स को डाउट होता है ना, तो यहाँ से रवि सर उसको क्लियर कर देते हैं, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं। और हाँ, मजे की बात, जो भी मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, जो भी मैं ओम के नियम पर क्वेश्चन बताऊंगा, यहां पर तो ओम साइंटिस्ट है, ओम यहां पर साइंटिस्ट जी है। तो चलिए, कहने का मतलब होता है कि ओम के नियम पर बेस्ट क्वेश्चन जितने भी होंगे, ठीक है, उतना मैं बताऊंगा कि उसके सिवा बोर्ड के पास कोई चारा नहीं होगा। जैसे मैं गाना सुने हैं, इसके सिवा कोई चारा नहीं है, आरा जिला कभी हारा नहीं है। तो यही इतना क्वेश्चन मैं दूंगा कि इसके सिवा बोर्ड के पास कोई चारा नहीं होगा कि इससे हटकर क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है, चलिए हम बात करने वाले हैं पहले कि किससे किससे इंडिकेशन कर रहे हैं, तो ये भी जान लेना बहुत ही जरूरी होता है। तो चलिए, धारा है ना, इंग्लिश में करंट आई से इंडिकेट करते हैं, विभवांतर को इंग्लिश में पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं, जिसको हम भी से इंडिकेट कर रहे हैं, प्रतिरोध को रेसिस्टेंस कहते हैं इंग्लिश में, जिसको आर से इंडिकेट करते हैं, और आवेश को इंग्लिश में चार्ज कहते हैं, क्यू से इंडिकेट कर रहे हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 107 में कहता है कि ओम के नियम किसके बीच संबंध बताता है। तो याद रखें, ओम के नियम विभवांतर तथा धारा के बीच संबंध बताता है। चलिए कहीं है जी, यस, विभवांतर और धारा है ना, तो option A is right. Clear है। <coughs> 108 क्वेश्चन नंबर में आते हैं। देखिए, ऐसे देखकर चकराना नहीं है, ठीक है। तो चलिए, हम कहने का मतलब होता है कि हाँ, हम धमाकेदार तरीके से शुरुआत कर रहे हैं, तो आप लोग भी धमाकेदार तरीके से शुरुआत कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बहुत ही धमाकेदार तरीके से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कंसेप्ट डेवलप सेंटर को आगे की तरफ, ऊंचाइयों की तरफ बढ़ाइए। ठीक है, चलिए हम बढ़ाते हैं। ये देखिए, यहां पर कोई डाउट नहीं आना चाहिए, नहीं ना। तो चलिए, ये जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है और हिंदी में कहते हैं सीधे समानुपाती। क्या कहते हैं जी? सीधे समानुपाती। ठीक है, तो आगे बढ़ते रहना है, कदम को रोकना नहीं है। चलिए यहां पर देखिए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कहने का मतलब करंट बढ़ेगा ना, धारा बढ़ेगा तो विभवांतर भी बढ़ेगा, या तो विभवांतर बढ़ेगा तो धारा बढ़ेगा। तो किस, किसने नियम दिया था जी? आइए Ohm ji, D is the right answer. ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, ओम का नियम सत्य है किसके लिए? तो याद रखें केवल धातु चालकों के लिए है। तो कहीं ऑप्शन है? Yes, A is the right answer. बिल्कुल समझ में आ रही है, आ रही है ना? बिल्कुल। चलिए इसको नोट करते रहिए और रुकना नहीं है, आगे की तरफ बढ़ते रहना है। ठीक है, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, इसलिए रुकिए नहीं, आगे की तरफ बढ़ते रहिए, इसको नोट कीजिए। और 110 कहता है ओम के नियम का सूत्र है, यानी कि ओम का फॉर्मूला क्या है? तो V equal to I R. चलिए कहीं ऑप्शन है? Yes, A, A is the right answer. Clear. चलिए क्वेश्चन नंबर 111 कहता है ओम के नियम में अचल राशि क्या है? अचल मतलब आप समझते हैं क्या? अचल मतलब नहीं बदलने वाला, चेंज नहीं होने वाला। क्लियर है? तो याद रखें कि अचल राशि दो होती है। एक क्या होता है कि एक होता है बीमा। बीमा क्या होती है? तो लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, यानी कि किसी प्रकार की ये कंडक्टर है, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, कोई किसी में चेंजिंग नहीं आनी चाहिए। या तो कह सकते हैं लंबाई में चेंजिंग नहीं आना चाहिए, क्षेत्रफल में चेंजिंग नहीं आना चाहिए, या आयतन में कोई चेंजिंग नहीं आना चाहिए, यही ना, इसी को हम कहते हैं बीमा। क्लियर है? तो चलिए यहां पर देखिए प्रतिरोध है, ताप है, धारा है, कोई नहीं है, तो ये ताप, ताप चेंज नहीं करता है। चलिए 112 नंबर में कहता है ओम के नियम में विद्युत धारा और, देखिए ये विद्युत धारा और विभवांतर के बीच खींचा गया आलेख, आलेख मतलब लाइन, ठीक है, होता है। क्या ऐसा होता है? तो याद रहे सीधी रेखा होती है, सीधी रेखा का नाम ही है सरल रेखा। ठीक है, देखिए वक्र यानी कि टेढ़ा मेढ़ा रेखा, ठीक है, तो ये इन दोनों में से कोई नहीं होता है। कौन सा होता है? ए, सरल रेखा। सरल मतलब सड़ गया नहीं, सीधी रेखा का ही दूसरा नाम है सरल रेखा। सरल मतलब आसान भी होता है, होता है ना जी। तो चलिए ये ऑप्शंस ए इज राइट. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 113 कहता है ओम के नियम में अचल राशि होती है। तो देखिए ओम के नियम में अचल राशि ताप, देखिए बीमा है, बीमा हमने क्या बोला, देखिए बीमा में कौन कौन सा आता है, देखिए हम बताते हैं लंबाई भी हो सकता है, ठीक है, इसमें चेंजिंग नहीं आनी चाहिए, और देखिए क्षेत्रफल में भी कोई चेंजिंग नहीं आनी चाहिए, और आयतन में भी कोई चेंजिंग नहीं आना चाहिए, या लंबाई कहिए, चौड़ाई कहिए, चाहे ऊंचाई कहिए, या तो क्षेत्रफल कहिए, या तो आयतन कहिए, ठीक है, इसी को हम कहते हैं बीमाएं। ठीक, अगर ऑप्शंस आता है तो C is the right answer, क्योंकि दोनों ए तथा बी, तो C is the right answer. Clear समझ में आ रही है ना? बिल्कुल। चलिए इसको नोट कर लीजिए, अभी आगे की तरफ बढ़ते रहना है, अभी कदम रोकना नहीं है। चलिए इसको नोट कर लीजिए।
114 कहता है निम्न में कौन सा संबंध सत्य है, तो याद रहे V equal to I R. चलिए कहीं है option S C, C is the right answer. Clear है। चलिए क्वेश्चन नंबर 115 कहता है विभवांतर को अचर नियत, नियत मतलब होता है नहीं बदलने वाला है, अचर का दूसरा नाम नियत है, ठीक है, रखकर प्रतिरोध दुगुना कर दिया जाता है तो धारा हो जाएगी। चलिए एक चीज मैं बता दूं कि V तो क्या है, देखिए V equal to I R formula है ना जी, लेकिन कांस्टेंट इसी को रख रहा है, यानी कि इसी को अचर रख रहा है, यानी कि ये चेंज नहीं कर रहा है। तो चलिए V equal to I R, तो यहां पर हम मान लेते हैं आई वन आर, ठीक है। अब देखिए आर को क्या कर रहा है, दुगना कर दे रहा है, यही ना। तो चलिए I two I into two R, तो ये और ये दोनों तो बराबर होगा क्योंकि बदल तो नहीं रहा है। तो चलिए तो I one R equal to I two into two R कर सकते हैं, है ना। देखिए आर आर हो गया कैंसिल। अब देखिए यहां I one equal to two I two है, ठीक है, तो आई टू इक्वल टू लिख सकते हैं जी आई वन बाई टू। देखिए पहले कितना था करंट, I one था, अब कितना हो गया आई टू, देखिए आई टू कितना आ गया आई वन बाई टू। तो कहने का मतलब पहले करंट I one था, अब हो गया आधा। तो कहीं ऑप्शन है, yes B, B is the right answer. Clear है। सेम प्रोसेस यहां पर करेंगे question number one six, one six में। विभवांतर को अचल रखकर परिपथ का प्रतिरोध को आधा कर दिया जाता है, तब प्रतिरोध को कितना किया जा रहा है, आधा किया जा रहा है, तो धारा हो जाएगी। तो ध्यान से सुनिएगा, कंसेप्ट बताते हैं। चलिए यहीं पर हम कंसेप्ट बताते हैं, V equal to I R, यानी कि I one are रख रहे हैं, ठीक है। अब प्रतिरोध को कितना किया जा रहा है, आधा कर दिया जा रहा है। तो चलिए एक केस ये हो गया, दूसरा केस ये हो रहा है, तो ये आई टू और प्रतिरोध को कितना किया जा रहा है, आधा कर दिया जा रहा है। क्लियर है। लेकिन ये, ये तो हम माने हैं अचर, यानी कि ये बदलेगा नहीं, तो ये इसको दोनों का हम बराबर कर देते हैं आई, तो I two R by two, R R cancel हो गया। सुनिएगा, I one equal to I two by two, यानी कि I two equal to two I one. तो अब क्या हो रहा है, सुनिएगा, पहले I one था, अब आई टू आया है, तो ये I one का दुगुना हो गया है, यही है ना, पहले के धारा का दुगुना हो गया। कई ऑप्शन है दो गुना, yes D, D is the right answer. ठीक है, तो इन सब में गलती नहीं करना है, ठीक है, सावधानी हटेगा दुर्घटना घटेगा, इसलिए सावधानी और सतर्कता बनाए रखें, इसको नोट कीजिए। नंबर 117 कहता है परिपथ का प्रतिरोध 3 ओम है, विभवांतर 6 वोल्ट है, तो प्रतिरोध में से प्रवाहित धारा का मान होगी, कितना धारा प्रवाहित होगा। तो चलिए कोई बात नहीं, हम बताते हैं। देखिए ये तो आप जानते हैं V equal to I R formula होता है, लेकिन यहां पर क्या दिया है, प्रतिरोध दिया है, तो हमको धारा का मान निकालना है। तो धारा का मान तो V by आर कर सकते हैं। V का वैल्यू कितना दिया है? सिक्स वोल्ट। चलिए सिक्स वोल्ट। प्रतिरोध कितना दिया है? थ्री दिया है। चलिए हमने थ्री लिखा, कट कर दिए। टू, तो ये करंट का वैल्यू कितना आ गया जी? टू, टू एम्पियर कहीं है? Yes, C is the right answer. Clear है? चलिए अब कह रहा है क्वेश्चन नंबर 118, कार का हेडलाइट बल्ब 12 वोल्ट कार बैटरी से 0.5 एम्पियर की धारा खींचता है, ठीक है, तो बल्ब का प्रतिरोध क्या होगा? तो सुनिए, गाड़ी की हेडलाइट है, ठीक है, तो गाड़ी के हेडलाइट में प्रतिरोध बोल रहा है ना जी, तो प्रतिरोध का formula R equal to V by I लिख देंगे पहले। क्लियर है? अब देखिए V कितना दिया है? 12 वोल्ट। चलिए हमने लिखा 12 वोल्ट, ठीक है, कितना धारा है जी? तो 0.5 एम्पियर। चलिए 0.5 एम्पियर लिख दिया। तो अब क्या करेंगे, 12 5 दशमलव के बदले ऊपर जीरो हो जाएगा, यही है ना। चलिए काट दीजिए, पांच दूना दस, पांच चौका बीस, तो आर चौबीस ओम कहीं है जी? Yes, D is the right answer. चलिए इसको टिक लगा दीजिए। चलिए अब आइए क्वेश्चन नंबर 119 में। देखिए कर विद्युत हीटर की कुंडली का प्रतिरोध 55 ओम है, ठीक है, और जिससे 4 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, तो विभवांतर का मान होगा। तो सुनिए, V equal to I R formula लिख दीजिए, V equal to I R, आपके पास तो फार्मूला है। चलिए, तो यानी कि दिया है धारा का मान 4 और प्रतिरोध का मान 55 दिया है, तो चलिए मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही आंसर होगा। तो पांचों का बीस की जीरो, पांचों का बीस दूना बीस, दो बाईस, है ना, तो 220 वोल्ट कहीं है जी? Yes, A is the right answer. ठीक है, तो इसी तरीके से न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आ गया ना, तो डायरेक्ट पर फॉर्मूला लिखिए और वैल्यू पुट कीजिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए।